तो सेकंड टॉपिक है हमारा Equilibrium. Engineering Mechanics में कोड है 2005, उसका सेकंड टॉपिक है, सेकंड चैप्टर है हमारा Equilibrium या फिर संतुलन। तो संतुलन तथा साम्यावस्था, Equilibrium एंड इक्विलिब्रियंट। तो Equilibrium सबसे पहले हमें समझना होगा कि Equilibrium का क्या मतलब होता है। तो Equilibrium या फिर साम्यावस्था का मतलब ये है कि अगर कोई हमारे पास कोई पिंड है, कोई वस्तु है और उस पर दो से अधिक बल कार्य कर रहे हैं, तो अगर वो जो बल है उस पिंड या वस्तु की सिचुएशन में या उसकी कंडीशन में, उसकी स्थिति में कोई भी परिवर्तन लाते हैं, नहीं लाते हैं, लाते हैं या नहीं लाते हैं, दो कंडीशन हो गई। अगर वो बल उसकी स्थिति में चेंजेस ला रहे हैं तो वह असाम्यावस्था हो जाएगी, नॉन इक्विलिब्रियम कंडीशन हो जाएगी। और अगर उसकी स्थिति में कोई भी चेंज नहीं आ रहा है तो वह Equilibrium या फिर साम्यावस्था की कंडीशन में होंगे। तो यदि किसी वस्तु पर दो या दो से अधिक बल इस प्रकार कार्य कर रहे हैं कि वस्तु की स्थिति में परिवर्तन शून्य है, अर्थात वस्तु पहले वाली ही स्थिति में है, तो उसे हम कह सकते हैं कि कार्य करने वाला जो बल है वह संतुलन या साम्यावस्था Equilibrium में है या वस्तु संतुलन या साम्यावस्था में है। और यदि बलों के प्रभाव से वस्तु में कुछ भी परिवर्तन नहीं है तो बल असंतुलन या फिर असाम्यावस्था में कहलाएगा। तो क्लियर है ये सिचुएशन कि जब भी हमारे पास अगर कोई वस्तु है, कोई भी ऑब्जेक्ट है, उस पर जो भी हमारा कार्य कर रहा है, बल या फोर्स एक्ट कर रहा है, वो इस तरीके से एक्ट कर रहा है कि उसकी जो सिचुएशन, उसकी स्थिति में, जो वस्तु की स्थिति है उसमें कोई भी चेंज नहीं आ रहा है फोर्स के एक्ट करने के बाद, तो उस सिचुएशन को हम कहेंगे Equilibrium में। और अगर नहीं है ऐसा, अगर स्थिति सेम नहीं रहती है बल के एक्ट करने के बाद, बल के कार्य करने के बाद, तो उसे हम असाम्यावस्था कहेंगे। तो साम्यकारी बल या फिर इक्विलिब्रियंट किसे कहते हैं? तो माना किसी वस्तु पर अनेक बल कार्य कर रहे हैं जिनके कारण वस्तु संतुलन में नहीं है। अगर हम एक्स, अगर हम अज्यूम करें कि किसी वस्तु पर एक से अधिक बल कार्य कर रहा है जिसके कारण कि जो हमारी वस्तु है वो Equilibrium में नहीं है, और अब इस वस्तु को संतुलन में लाने के लिए हमें एक और बल लगाना पड़ेगा जिसकी वस्तु, जिससे कि वस्तु साम्यावस्था में आ जाए। तो उस वस्तु को साम्यावस्था में Equilibrium में लाने के लिए हमें जो एक एक्स्ट्रा फोर्स लगाना पड़ेगा जिसकी वजह से जो हमारी वस्तु है वो Equilibrium में आ जाए। तो इसी प्रकार के बल को साम्यकारी बल या फिर इक्विलिब्रियंट फोर्स कहते हैं। यह बल परिणामी बल के बराबर तथा विपरीत दिशा में होता है। और ये जो इक्विलिब्रियंट फोर्स हम लगा रहे हैं, जिस साम्यकारी बल लगा रहे हैं किसी भी वस्तु को Equilibrium में लाने के लिए, तो ये जो फोर्स होता है ये परिणामी बल के बराबर होगा, जो रिजल्टेंट फोर्स है उस सिस्टम के रिजल्टेंट फोर्स के बराबर होगा और उसकी दिशा जो है वो विपरीत होगी।
जैसे मानो आप किसी पिंड को चार आदमी धक्का दे रहे हैं, जिसके कारण पिंड 10 मीटर पर सेकंड की गति से आगे चल रहा है। यदि इन व्यक्तियों के जगह कोई एक आदमी इतना ही धक्का इस प्रकार लगाए कि वस्तु उसी वेग से गति करती रहे तो बल परिणामी बल कहलाएगा। क्या क्या हुआ इस केस में? आपको एक ऑब्जेक्ट है, उस पर चार आदमी धक्का लगा रहे हैं और इसकी कुछ वेलोसिटी आपको दी हुई है कि टेन मीटर पर सेकंड की स्पीड से यह आगे चल रहा है। तो अगर यदि इन व्यक्तियों की जगह कोई एक आदमी एक, एक, एक ही आदमी इतना धक, इतना धक्का लगाए कि जो वस्तु है वो उसी वेग से उसी स्पीड से आगे बढ़ती रहे, तो वह जो परिणामी तो वह जो बल लगाया उसने एक साथ एक ही एक ही बार में जो बल लगा दिया उसे परिणामी बल कहेंगे। परंतु इस समय वस्तु साम्यावस्था में नहीं है, लेकिन ये जो सिचुएशन थी इसमें जो हमारा जो बॉडी थी वो equilibrium में नहीं थी और equilibrium में लाने के लिए इस वस्तु की दूसरी तरफ से एक और बल लगाना पड़ेगा और इस वस्तु को equilibrium में जब लाना चाहते हैं हम तो इसको हमें इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में एक बल लगाना पड़ेगा जिससे कि पिंड की गति रुक जाएगी। जो वस, जो वस्तु है हमारी उसकी जो उसका जो वेग है वो रुक जाएगा, उसका जो उसका जो मूवमेंट कंडीशन है वो बंद हो जाएगी तथा वस्तु जो है equilibrium में या फिर साम्यावस्था में आ जाएगी। इस बल को साम्यकारी बल या फिर इक्विलिब्रियंट कहते हैं। तो इस सिचुएशन में क्या हुआ, हमारी जो बॉडी थी, जो हमारा ऑब्जेक्ट था वो equilibrium में नहीं था और हमने एक एक्स्ट्रा बल लगाया जिसकी वजह से हमारी बॉडी जो है वो equilibrium में आ गई, तो इसे हम इक्विलिब्रियंट फोर्स कहते हैं। तो जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये ये पिंड साम्यावस्था में नहीं है और नीचे वाली जो कंडीशन है उसमें पिंड साम्यावस्था में है। तो आप फर्स्ट केस में देख सकते हैं बॉडी पर फोर्स लगाया जा रहा है और ये है वेग, कितना वेग है इसका, 10 मीटर पर सेकंड से ये चल रही है। तो ये बस नॉर्मल सी कंडीशन है जिसमें एक बॉडी पर कुछ फोर्स लगाया जा रहा है और ये जो हमने कंडीशन पढ़ी थी कि 10 लोग फोर्स लगा रहे हैं उसकी जगह एक ही आदमी ने फोर्स लगाया और ये परिणामी बल था जो कि रिजल्टेंट फोर्स है। और सेकंड कंडीशन में आप देख सकते हैं कि ये जो कंडीशन है यहाँ पर ये 10 मीटर पर सेकंड से आगे बढ़ रही थी बॉडी इस रिजल्टेंट फोर्स की वजह से, तो इस टाइम पे ये equilibrium में नहीं थी और इस सेकंड कंडीशन में हमने यहाँ पर सेकंड बल लगाया जिसे हम कहते हैं इक्विलिब्रियंट फोर्स। तो उसके उस साम्यकारी बल जब हमने लगाया तो ये जो बॉडी आया हमारी, ये बॉडी साम्य साम्यावस्था में आ गई या फिर equilibrium में आ गई। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा मुक्त पिंड तथा मुक्त पिंड आरेख, free body and free body diagram. Free body diagram क्या होता है, जैसे कि आपको नाम से पता चलता है, जिस भी बॉडी के जिस भी बॉडी का अगर हम अध्ययन कर रहे हैं, किसी भी वस्तु का अध्ययन कर रहे हैं, उसकी साम्यावस्था है, उसकी equilibrium पर हमें अगर उसका अध्ययन करना है, उस पर विचार करना है, तो उसकी आसपास की जो भी वस्तुएं हैं तथा उसके जो आधार हैं उनको हमें आधार मुक्त करते हुए एक फ्री बॉडी चित्र बनाते हैं हम। उसमें क्या करते हैं, उस ऐसे चित्र को मुक्त पिंड आरेख कहते हैं या फिर फ्री बॉडी डायग्राम कहते हैं। तो ऐसे आरेख में उस वस्तु पर लग रहे सभी ज्ञात एवं अज्ञात बल, उस बॉडी पे जिस भी बॉडी का हमें अध्ययन करना है उस बॉडी या फिर उस वस्तु पर जितने भी हमें फोर्सेस पता हैं और जो फोर्सेस हमें नहीं पता है, भले ही वो रिएक्शन फोर्सेस हो, ग्रेविटी वाले फोर्सेस हो, सबको हमें कंसिडर करना है और उसको हमें फिर हम उस, उस पे फोर्सेस को, उन फोर्सेस को कैलकुलेट करेंगे, उन जो भी उस पे फोर्स लग रहे हैं उसके अध्ययन को हम कहेंगे फ्री बॉडी डायग्राम। तो इस आरेख में सभी ज्ञात कोण, भुजाएं तथा अन्य नाम भी दिए जाते हैं। तो जब भी हम free body diagram consider construct करते हैं, डायग्राम ड्रॉ करते हैं, तो हमें उस बॉडी पर लगे हुए सारे फोर्सेस, जो भी उस, अगर रस्सी पर बल लग रहा है तो हम उसमें टेंशन को कंसिडर करेंगे, नीचे ग्रेविटेशन फोर्स हो गया हमारा, रिजल्टेंट फोर्स हो गया हमारा, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन हो गया, सारे फोर्सेस को हम कंसिडर करेंगे और इसमें सारे इसके कोण, भुजाएं और इसको नाम भी दिए जाते हैं। तो मुक्त पिंड आरेख बनाने के पश्चात साम्यावस्था में सामान्य शर्तों के अनुसार प्रश्नों को हल किया जाता है। तो equilibrium में जो कंडीशंस रहेंगी उसके अकॉर्डिंग हम जो भी कंडीशंस प्रिवेल करेंगी उसके अकॉर्डिंग हम क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, प्रश्नों का हल निकालते हैं। तो जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये एक कोई बॉडी है, ये सरफेस यहाँ से ये फिक्स्ड है और यहाँ से ये कनेक्टेड है। तो इसमें हमें दिखाई दे रहा है, अगर इसको हम ड्रॉ करेंगे फ्री बॉडी डायग्राम को, तो इस बॉडी पर एक तो डब्लू फोर्स नीचे की ओर लग रहा है is equal to M G, जो कि ग्रेविटेशनल फोर्स है। एक ये जो ये इस ये इस स्ट्रिंग से बना हुआ है, ये, ये टेंशन हो गया इसका, तो यहाँ पर ये टी भी लगेगा और ये जो यहाँ पर फिक्स्ड है इस, इस जगह पर रिजल्टेंट फोर्स भी लगेगा, रिएक्शन फोर्स लगेगा आर। तो इस, इस कॉमन, इस पर्टिकुलर बॉडी के पे तीन फोर्स एक्ट कर रहे हैं जो कि हमने इसका रिजोल्यूशन किया। तो बलों का वियोजन या फिर रिजोल्यूशन ऑफ फोर्सेस। किसी पिंड पर लगने वाले बल में बिना कोई परिवर्तन किए एक से अधिक टुकड़ों में बांटने वालों, बांटना बलों का वियोजन कहलाता है। तो बलों का वियोजन क्या हो गया, रिजोल्यूशन ऑफ फोर्सेस क्या है, किसी भी पिंड पर, किसी भी वस्तु पर अगर जो बल लग रहे हैं उसमें कोई भी परिवर्तन किए बिना हम उस बल को एक से अधिक टुकड़ों में बांट देते हैं, उसका वियोजन कहलाता है वो। तो the process of splitting of the given forces into a number of components without changing its effect on the body is called resolution of force. उस टाइम पे जब हम उसका वियोजन कर रहे हैं उस टाइम पे हमारे जो वस्तु पर जो बल एक्ट कर रहा है उसमें हम कोई भी चेंजेस नहीं लाएंगे, उसको एज it is consider करेंगे। तो अब आप इस फोटो को कंसिडर, इस चित्र को कंसिडर कीजिए। तो चित्रानुसार माना कि बिंदु ओ पर क्षैतिज हॉरिजॉन्टल से थीटा कोण, थीटा जो है वो कोण पर कोई बल फोर्स लग रहा है। देखिए एफ लग रहा है यहाँ पे, कोई बल एफ लगा हुआ है, तो इस बल को हम दो दिशाओं में वियोजन कर सकते हैं। तो ये जो फोर्स है इसको हम दो दिशाओं में वियोजन किया इसने, एक तो ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस। तो एक तो क्षैतिज दिशा में तथा दूसरा ऊर्ध्वाधर दिशा में। तो क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर दिशा में हमने एफ कॉस थीटा तो क्षैतिज में किया और ऊर्ध्वाधर में किया एफ साइन थीटा। तो इस वियोजन को भाग इस तरीके से हमने इसको रिजॉल्व किया और इस तरह क्षैतिज दिशा में बल एफ के वियोजन को हमने एफ कॉस थीटा और ऊर्ध्व दिशा में एफ साइन थीटा हमने इसे माना। अभी एफ बल को इस तरीके से दो बलों, इस पिक्चर में आप देखिए, जैसे आप देख सकते हैं क्षैतिज जो घटक है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वो हमारा एफ कॉस थीटा और ऊर्ध्वाधर में vertical component F sine theta है हमारा। तो इस तरीके से क्षैतिज दिशा में बल एफ की वियोजन को हमने एफ कॉस थीटा और एफ साइन थीटा माना क्षैतिज और ऊर्ध्व में। तो एफ बल को इस तरीके से दो भाग में वियोजन करने पर पिंड के ऊपर लगने वाले बल में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जो रिजल्टेंट फोर्स है वो रिजल्टेंट फोर्स जो है वो एफ ही रहा, हमने सिर्फ इसको रिजॉल्व किया, इसका वियोजन किया एफ साइन थीटा और एफ कॉस थीटा में। तो यदि कोण निम्नलिखित चित्र, चित्रानुसार है तो इसके वियोजन निम्न प्रकार से होंगे। तो देखिए इस तरीके से ये एफ रिजल्टेंट हो गया, ये मेन हमारा जो फोर्स था एफ, ये इस तरीके से यहाँ पर जब ओ से इस, इस एंगल पे थीटा एंगल पे था तो हमें इसको क्षैतिज हमारा रहा एफ साइन थीटा और फिर हमारा एफ कॉस थीटा ऊर्ध्व रहा, ऊर्ध्वाधर घटक जो रहा वो हमारा एफ कॉस थीटा रहा। नोट क्या था हमारा इसमें, कोण के साथ वाला भाग हमेशा कॉस थीटा से गुणा होता है। जहां पर भी कोण है हमारा, जहां पर भी थीटा रहता है उसको हम एफ कॉस थीटा से मल्टीप्लाई करेंगे, ये इसे हम रूल मान सकते हैं। तो संतुलन की जो सामान्य शर्तें हैं, बेसिक कंडीशंस ऑफ Equilibrium क्या है, हम जानते हैं कि आर स्क्वायर जो है रिजल्टेंट का जो स्क्वायर है is equal to F X, क्षैतिज के जो क्षैतिज प्लस ऊर्ध्वाधर घटक जो है उसके स्क्वायर के बराबर है, उसके समेशन के बराबर। जहां पर आर क्या है हमारा परिणामी बल है, एफ एक्स क्या है क्षैतिज दिशा में लगे बलों का योग और एफ वाई क्या है ऊर्ध्वाधर दिशा में लगे हुए बलों का योग। तो इस तरीके से हम ये फोटो देख सकते हैं, एक्स और वाई डायरेक्शन में ये एफ वन था हमारा, ये एफ टू, एफ थ्री और एफ फोर। तो ये भी अगर हम देखें तो यदि सभी क्षैतिज घटक का योग तथा ऊर्ध्व घटक का योग शून्य है, F X is equal to zero, X direction में जो हमारा फोर्स है वो जीरो है और एफ वाई डायरेक्शन में जीरो है, तो अतः जो हमने पीछे पीछे जो हमने इक्वेशन पढ़ी, वो इक्वेशन क्या थी? R square is equal to F x square plus F y square. तो हमारा एफ एक्स और एफ वाई जो है यहाँ पर जीरो है, तो r is equal to zero plus zero तो रिजल्टेंट हमारा जीरो हो जाएगा, अर्थात परिणामी बल जो है उसका मान शून्य होगा। तो इस प्रकार हम क्या निकाल सकते हैं, इससे हम क्या इन्फरेंस दे सकते हैं, इससे हम ये कह सकते हैं कि एक पिंड पर लगे सभी बल तभी साम्यावस्था में होंगे जब उनके वियोजित रिजोल्यूशन भागों का योग शून्य होगा। तो ये जो भी हमारे एक पिंड पे जितने भी फोर्सेस लग रहे थे वो Equilibrium में कब होंगे, जब उसके रिजोल्यूशन के जो जो भाग हैं उसके वियोजन भागों का जो योग है उसका समेशन है वो जीरो होगा। अब हम देखते हैं resultant of several forces acting at a point, किसी एक बिंदु पर लगे अनेक बलों का परिणामी। तो माना कि किसी बिंदु पर क्षैतिज से अलग अलग कोण पर अलग अलग बल लग रहे हैं, तो आप देख सकते हैं ये अलग अलग एंगल्स दे रखे हैं और अलग अलग यहाँ पे इसके F1, F2, F3 इस तरीके से अलग अलग बल लग रहे हैं। तो माना F1 बल क्षैतिज से थीटा कोण पर है तथा F2 बल क्षैतिज से थीटा टू कोण पर है। देखिए यहाँ पर थीटा वन और थीटा टू कोण है F1 और F2 के लिए। तो इस प्रकार सभी बलों के कोण को हम क्षैतिज रेखा OX से ज्ञात करेंगे। ये जो क्षैतिज रेखा है OX, इससे हम सारे बलों का इससे हम अध्ययन करेंगे, इससे हम ज्ञात करेंगे। तो एक रेखा OY है जो कि ऊर्ध्व दिशा में है, तो ये OY हमें दिखाई दे रही है, ये वाई डायरेक्शन में है। तो चित्र में दर्शाए अनुसार F1 बल को क्षैतिज तथा ऊर्ध्व ऊर्ध्व दिशा में वियोजित करने पर दो घटक F1 और F2, F1 cos theta और F sin theta हम इससे प्राप्त करेंगे, जैसे हमने पीछे देखा था। तो ये theta one theta theta one से F1 पे बन रहा है कोण थीटा वन, तो ये F1 cos theta one और F1 sin theta one x और वाई डायरेक्शन में। तो इसी प्रकार से F2, F3 और F4 के भी हम घटक ज्ञात घटक ज्ञात कर लेंगे। तो इससे हमें मिलेगा F2 cos theta two और F2 sin theta two और सिम, और सिमिलरली हम इससे सभी बलों का परिणामी बल आर है, हमें पता है, जिसे वियोजित करने पर दो घटक मिलेंगे हमें आर कॉस थीटा और आर साइन थीटा, जो कि इस प्रकार है। इस फोटो में आप देख सकते हैं जो रिजल्टेंट फोर्स है उसका थीटा बना रहा है एक्स डायरेक्शन में, तो आर कॉस थीटा और आर साइन थीटा में हमें इसे वियोजित किया। तो अब हम सब जानते हैं कि परिणामी बल वह बल होता है, बल वह बल होता है जो कि अन्य बलों के योग के बराबर होता है या अन्य बलों के बराबर प्रभाव उत्पन्न करता है। तो यहाँ पर रिजल्टेंट फोर्स परिणामी बल हमारा क्या है, आर है। तो क्षैतिज दिशा में लगने वाले सभी बलों का योग जो क्षैतिज दिशा में एक्स डायरेक्शन में लग रहे हैं उसका क्या योग हो गया, F one cos theta one plus F two cos theta two. यहाँ पर आप देखिए F one cos theta one plus F two cos theta two plus F three cos theta three plus F four cos theta two. तो इनका परिणामी बल क्या था, आर कॉस थीटा, अतः ये सब बल आर कॉस थीटा के बराबर होंगे। तो इन सब का समेशन क्या हो जाएगा, आर कॉस थीटा के बराबर।
तो हम इसे मान लेते हैं आर कॉस थीटा बराबर जो भी ऊपर हमने इक्वेशन बनाई। अब r cos theta is equal to F x अगर हम इसे मान ले, क्योंकि एफ एक्स क्या है, F one cos theta one, F x cos theta two. तो इस प्रकार ऊर्ध्व दिशा में बलों का बराबर करने पर हमें क्या मिलेगा, अब हम ऊर्ध्व दिशा में देखते हैं तो r sine theta is equal to F one sine theta one, F two sine theta two plus F three sine theta three plus so on is equal to, इसे हम एफ वाई मान लेते हैं क्योंकि r sine theta is equal to F y. तो अब हम समीकरण करेंगे वन और टू का, इसे इक्वेशन वन मान लिया, इसे इक्वेशन टू मान लिया। तो समीकरण वन और टू का वर्ग जोड़ने पर हमें क्या मिलेगा, आर को r square cos cos square theta plus r square sine square theta is equal to F x square plus F y square. तो आर स्क्वायर को कॉमन लिया, cos square theta plus sine square theta equals to F x square plus F y square. Since cos square theta plus sine square theta is equal to one, तो आर स्क्वायर का वैल्यू क्या हो जाएगा, F x square plus F y square. तो अतः परिणामी बल का जो परिणाम परिमाण है वो क्या मिलेगा हमें, r is equal to square root of F x square plus F y square. तो समीकरण टू डिवाइडेड बाय वन अगर हम करेंगे तो इससे इक्वेशन मिलेगी हमें r sine theta divided by r cos theta is equals to F y by F x, और since sine theta plus cos theta is equal to sine theta divided by cos theta is equal to tan theta, therefore tan theta is equal to F y by F x. तो थीटा की वैल्यू हमें इससे मिल जाएगी tan inverse F y by F x. और यहाँ पर थीटा जो है वो परिणामी बल का क्षैतिज रेखा ओ एक्स से बनने वाला कोण है, जहां पर F x is equal to F one F one cos one theta plus F two cos theta so on, और F y is equal to F one sine theta plus F two sine theta one so on. अर्थात जो एफ एक्स है हमारा वो बलों के क्षैतिज घटक का योग है और एफ वाई जो है बलों के ऊर्ध्व घटक का योग है। अब आता है हमारा लामी प्रमेय। तो लामी प्रमेय क्या कहता है, Lami theorem statement and explanation. इससे हमें दिखाई देगा, ये चित्र आप देख सकते हैं, एक पॉइंट ओ है और तीन फोर्सेस लग रहे हैं पी क्यू और आर। तो किसी बिंदु पर क्रियारत तीन बल, एक बिंदु है ओ, इस पर क्रियारत है तीन बल, अगर साम्यावस्था में है ये, अगर तीन फोर्सेस जो है पी क्यू आर ये equilibrium में है, तो प्रत्येक बल शेष दो बल के मध्य कोण के साइन के समानुपातिक होगा। तो ये ब, ये स्टेटमेंट क्या कहता है, लामी थ्योरम क्या कहता है, अगर ये जो हम एक पॉइंट ओ पे पी क्यू आर फोर्स लग रहे हैं, तो अगर हम माने कि पी, ये जो पी है हमारा, पी के ऑपोजिट वाला अगर ये अल्फा है, क्यू के ऑपोजिट वाला बीटा है कोण, और आर के ऑपोजिट वाला गामा है, तो लामी थ्योरम क्या कहता है, P divided by sine theta equals to Q divided by Sine beta, sine, sine alpha, sorry alpha beta and gamma, ये जो तीन कोण है, ये अगर ये, ये अल्फा है, अल्फा, ये बीटा और ये गामा, तो P divided by sine alpha is equal to Q divided by sine beta is equal to R divided by sine gamma. इस तरीके से ये हमारा लामीज थ्योरम होता है। तो अब हम मानते हैं कि अगर ओ बिंदु पर लगने वाले जो तीन बल हैं पी क्यू आर, अगर ये Equilibrium में हैं, जो क्रमशः ओ ए, ओ बी और ओ सी से निरूपित होते हैं, तो P is equal to O A, Q is equal to O B और R is equal to O C. तो बल समांतर चतुर्भ-, चतुर्भुज नियम से law of parallelogram of forces से हम कह सकते हैं O A plus O B is equal to O D, या फिर ओ ए ओ बी क्या है हमारे P plus Q is equal to minus O D. इसको फर्स्ट हम मान लेते हैं इक्वेशन। पी क्यू आर जो है वो Equilibrium में है, तो P plus Q plus R is equal to zero हो जाएगा, और P plus Q जो है वो इस इक्वेशन को सॉल्व कीजिए तो माइनस are, और इसको हम सेकंड इक्वेशन नाम दे देते हैं। तो वन और टू से हमें क्या मिलेगा, P plus Q is equal to minus D O या फिर माइनस are, तो D O is equal to R हो जाएगा। अब हम इसे रिजॉल्व कर लेते हैं, एक पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम बना लेते हैं। ये हमारा P, ये हमारा Q और ये हमारा जो R है, तो हम B D A करके इसको टोटल पूरे को एक पैरेललोग्राम बना लेते हैं। और इससे जो हमारे अल्फा बीटा गामा जो मैंने बताया था आपको, P के ऑपोजिट वाला अल्फा, अम, Q के ऑपोजिट वाला बीटा और C के ऑपोजिट वाला गामा, तो इसको हम रिजॉल्व कर लेंगे इस तरीके से कि ये जो D वाला जो, अ, ओ डी बन रहा है, ये जो डायगोनल है, इसमें पाई माइनस अल्फा हो गया, ये पाई माइनस गामा हो गया और ये पाई माइनस बीटा हो गया। तो इसको हम यहाँ पर अगर रिजॉल्व करें, इस, इस वाले पोर्शन को अगर हम देखें तो ये O दिखाई दे रहा है हमें यहाँ से दे रख, ये O के ऑपोजिट जो P के ऑपोजिट जो था वो अल्फा था, Q के ऑपोजिट जो था वो बीटा था, और ये गामा को हमने क्या बोला, ये पूरा गामा है और ये वाला जो पोर्शन है हमारा ये पाई माइनस बीटा है। तो A D is equal to O B तथा A D is parallel to O B. तो हमें इससे क्या मिला, therefore A B is equal to O B is equal to Q। इसको हमने Q बोल दिया, ये वाला पोर्शन जो है वो Q हो गया। तो इस प्रकार जो ट्रायंगल है O A D, triangle O A D की भुजाएँ ओ ए, ए डी और डी ओ क्रमवार बल पी क्यू आर को निरूपित करती हैं। तो इससे हमें क्या पता चला, P is P divided by O A is equal to Q divided by A D is equal to R divided by D O. तो इसे हमने थर्ड इक्वेशन कहा। तो यदि Q और R के मध्य कोण है अल्फा, R तथा P के मध्य कोण है बीटा और P तथा Q के मध्य कोण है गामा, तो angle D O A, D O A कहाँ है हमारा, डी ओ ए, जो डी ओ है वो पाई माइनस बीटा हो गया। देखिए ये वाला जो पोर्शन है ये पाई माइनस बीटा, और angle O D A, O D A जो है वो हमारा पाई माइनस बीटा हो गया, is equal to angle B O D, B O D, ये दोनों बराबर हो गए ऑल्टरनेट एंगल्स। और इसके बाद आता है हमारा angle D A O is equal to pi minus gamma, D A O, angle D A O है ये हमारा पाई माइनस गामा है। तो <clears throat> साइन सूत्र का अगर हम प्रयोग करें तो हमें क्या मिलता है इससे, O A divided by sine O D A is equal to A D divided by sine D O A is equal to D O divided by sine D A O. तो समीकरण जो थर्ड हमारी इक्वेशन थी इससे हमें क्या पता चला, P divided by sine pi minus alpha, Q divided by sine pi minus beta और R divided by sine pi minus gamma. तो sine pi minus A alpha और साइन पाई माइनस बीटा और sine pi minus gamma is equal to alpha beta gamma respectively. तो इसकी फाइनल इक्वेशन हमें मिल गई P divided by sine alpha, Q divided by sine beta और R divided by sine beta. तो अर्थात प्रत्येक बल के शेष दो बल के साइन, साइन का समानुपातिक हो गए। तो ये हमारा लामी's थ्योरम है। अब लामी प्रमेय के इंजीनियरिंग में अनुप्रयोग, application of various engineering problems. तो लामी थ्योरम कहाँ पर यूज होता है? सबसे पहले आती है हमारी जिब क्रेन। जिब क्रेन क्या है? जब जिब क्रेन का उपयोग भारी वस्तुओं को उठाने के लिए किया जाता है, हम इंडस्ट्रियल यूज में देख सकते हैं जिब क्रेन का यूज। तो जिब क्रेन के निम्नलिखित, निम्नलिखित चार भाग होते हैं। ये टाई रॉड है, ये है जिब हो गया, और ये हमारा क्रेन पोस्ट है <clears throat> और एक हमारा क्रेन हेड होता है। तो क्रेन पोस्ट या दीवार, तान छाड़, तान छड़, टाई रॉड, और ये हमारा जिब और क्रेन हेड। तो जिब क्रेन की आकृति निम्न प्रकार निम्न प्रकार से होती है। ये क्रेन पोस्ट या फिर हम दीवार मान लें इसे, ये टाई रॉड है, ये क्रेन का हेड है और ये जिब है और ये सस्पेंडेड वेट है। <clears throat> तो इस तरीके से हम देख सकते हैं बिंदु सी पर उठाए जाने वाले वाला भार लटकाया जाता है जिसे क्रेन हेड कहते हैं। बिंदु सी जो है यहाँ देख सकते हैं आप, इस पर उठाए जाने वाला भार जो है वो लटकाया जाता है और उसे क्रेन हेड कहते हैं। जिब में हमेशा कंप्रेशन तथा टाई रॉड में टेंसाइल फोर्स उत्पन्न होता है। जिब वाला जो पार्ट है उस पर कंप्रेशन फोर्स और <clears throat> tie rod में हमेशा टेंसाइल फोर्स उत्पन्न होगा।
अब बल बहुजन नियम, law of polygon of forces. यदि एक बिंदु पर लग रहे लगे बल का बल क्रमानुसार किसी बहुभुज की भुजाओं से परिमाण तथा दिश में निरूपित किए दिशा में निरूपित किए जा सकते हैं तो वो Equilibrium में होंगे। If any number of forces acting at a point be such that they can be represented in magnitude, direction and sense by the sides of the closed polygon taken in order, then they will all be in equilibrium. किसी भी पॉइंट पे अगर कुछ फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं, कितने भी नंबर ऑफ फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं, अगर हम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन और किसी भी सेंस से एक क्लोज्ड पॉलीगन की साइड से ऑर्डर में अगर उसे हमने बनाया तो वो सारे जो फोर्सेस हैं वो Equilibrium में होंगे। जैसे कि आप इस फिगर में देख सकते हैं, ये पॉइंट है और इस पे हमारे फोर्सेस काम कर रहे हैं F one, F two, F three, F four, F five. तो अतः F one plus F two plus F three plus F four plus F five plus X F six is equal to zero साम्यावस्था की शर्त के अनुसार। <clears throat> बल त्रिभुज नियम, ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्सेस। यदि किसी बिंदु पर क्रियारत तीन बल परिमाण तथा दिशा में एक त्रिभुज का भुजाओं के क्रमवार निरूपित किए जा सकें वो साम्यावस्था में होंगे। तो if three forces acting at a point, तीन फोर्स जो है वो एक पॉइंट पे एक्ट कर रहे हैं, किस तरीके से वो be such as can be represented in magnitude, उनको रिप्रेजेंट किया जा सकता है मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन और सेंस, पोजीशन पे नहीं, by the three sides of the triangle taken in order, then the forces are in equilibrium. तो वो फोर्सेस Equilibrium में हैं। तो चित्र के अनुसार <clears throat> एक बिंदु पर, जैसे आप फोटो में देख सकते हैं, ये ओ है, ये one two three force act कर रहे हैं। तो चित्र के अनुसार बिंदु पर लगे तीन बलों को एक त्रिभुज के भुजाओं से क्रमवार निरूपित किया जा सकता है, तो ये साम्यावस्था में होंगे। F one plus F two plus F F two plus F three is equal to zero. अब आते हैं हमारी धरण या फिर बीम के प्रकार। तो बीम क्या है? यह लकड़ी, धातु या किसी अन्य पदार्थ का मोटा लंबा भाग है जो कि भार संभालने के प्रयोग में लाया जा सकता है। बीम के कितने प्रकार होते हैं? सिंपली सपोर्टेड बीम है। चित्र के अनुसार इसमें दो सिरों पर सपोर्ट लगा रहता है तथा घूमने के लिए मुक्ति रहती है। इसे शुद्ध आलंबित धरण कहते हैं। फिर आती है हमारी फिक्स्ड बीम। यह धरण चित्र अनुसार दोनों सिरों पर फिक्स रहती है। जो हमारी सिंपली सपोर्टेड है उसमें सिर्फ दोनों जो सिरे हैं उसके दोनों जो पॉइंट्स हैं उस पर ये सपोर्ट सपोर्ट लगी रहती है और ये घूमने के लिए मुक्त रहती है। और जो हमारा फिक्स्ड बीम रहता है ये दोनों तरीके से दोनों जो सिरे हैं उसके वो सपोर्टेड रहती है, परंतु ये घूम नहीं सकते, ये दोनों सिर इसके फिक्स रहते हैं। तो आप देख सकते हैं इस पिक्चर में ये दोनों सिरे जो हैं इसके ये फिक्स्ड हैं और सिंपली सपोर्टेड में ये सिर्फ सपोर्टेड थे। अब आता है हमारा ओवरहैंगिंग बीम। यह बीम एक से ओवरहैंगिंग बीम जैसा आप देख सकते हैं, ओवरहैंगिंग जो बीम होती है ये ये धरन एक या दोनों सिरों पर सपोर्ट करता है तथा सिर, सिरे सपोर्ट से बड़े हो सकते हैं। आप देख सकते हैं जो सिरे हैं इसके सपोर्ट से ये ओवरहैंगिंग है, ये लटकते रहते हैं, तो ये ओवरहैंगिंग बीम हो गई। फिर आती है हमारी कैंटिलीवर। इसका एक सिरा फिक्स तथा दूसरा सिरा मूवेबल रहता है। मूवेबल नहीं, मुक्ति से मुक, मुक्त रहता है। एक तो फिक्स है और एक मुक्ता रहता है, जैसे कि घरों के छज्जे जो रहते हैं। अब आती है हमारी कंटिन्यूअस बीम। यदि किसी धरण पर दो या दो से अधिक सपोर्ट हो तो वह कंटिन्यूअस बीम कहलाती है। ये यहाँ पर देखिए, ये फिक्स है यहाँ पे एक तरफ से और यहाँ पर ये इसके सपोर्ट्स दे रखे हैं, तो ये दो से अधिक सपोर्ट लग रहे हैं, तो ये कंटिन्यूअस सपोर्टेड बीम है। फिर आती है हमारी टाइप्स ऑफ सपोर्ट। तो सबसे पहला आता है हमारा सिंपल सपोर्ट। सिंपल सपोर्ट क्या है? सैद्धांतिक केस है ये, हमारा प्रिंसिपल केस है, जिसमें धरण एक साधारण सपोर्ट पर टिका रहता है। सिंपल सा एक सपोर्ट है, उस पर धरण टिका हुआ है। अब हिंज्ड सपोर्ट क्या होते हैं हमारे? इस बीम में एक सिरा चित्रानुसार होता है, इस तरीके से ये जो फोटो दिखाई दे रहा है हमें, इसमें घूर्णन हो सकता है, मोमेंट हो सकता है। इस तरीके की बीम किसी भी दिशा में बलों को सहन कर सकती है। फिर आती है हमारी रोलर सपोर्ट। ये देखिए यहाँ पर रोलर से ये सपोर्टेड है। इस तरीके की बीम में एक सिरा रोलर पर टिका रहता है, जिसमें प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया जो रहती है वो रोलर सपोर्ट के नॉर्मल रहती है। फिर आता है हमारा स्थायी सपोर्ट या फिर फिक्स्ड सपोर्ट। इस तरीके की बीम में स्थायी सपोर्ट होती है, जिसके कारण वह क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर बलों को सहन कर सकती है। इसे दृढ़ सपोर्ट भी कहते हैं, इसे दृढ़ सपोर्ट कहते हैं। फिर आते हैं हमारे टाइप्स ऑफ लोड और types of load action on beam, load के प्रकार। सबसे पहला है हमारा बिंदु भार। बिंदु भार क्या है? किसी बीम के किसी बिंदु पर कार्यरत भार को बिंदु भार कहते हैं। पॉइंट पे जो लोड लग रहा है वो हमारा पॉइंट लोड होता है। वास्तव में किसी बिंदु पर भार लगना संभव नहीं है, क्योंकि वास्तव में भार कुछ क्षेत्रफल पर लगता है, कुछ एरिया पर ही लगता है, परंतु यह क्षेत्रफल बहुत कम होता है। जो एरिया है, क्षेत्रफल है, वो बहुत कम होता है, जिसे हम नगण्य मान लेते हैं, इसीलिए हम उसे पॉइंट मान लेते हैं। एक समान रूप पर वितरित या फिर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, इसमें बीम पर भार पूरी लंबाई पर एक समान रूप से वितरित होता है, इसे हम यूडीएल भी कहते हैं, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड से यूडीएल से निरूपित करते हैं। तो इसको हम किस तरीके से दिखाते हैं, ये इस तरीके से हम इसे डायग्रामेटिकली दिखाएंगे। तो कुल एक समान वितरित जो हमारा टोटल यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है उसके गुरुत्व केंद्र पर कार्यरत माना जाता है। नोट, अगर ऐसा इसमें हम इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, इस प्रश्न इस तरीके जो प्रश्न आएंगे उसको हल करने के लिए हमें किसी एक बिंदु के सापेक्ष आघूर्ण निकालना पड़ता है, मोमेंट लेना पड़ता है किसी एक एक पॉइंट के। <clears throat> तो आघूर्ण क्या हो गया, बल इंटू बल की उस बिंदु तक की लंबवत दूरी, फोर्स इंटू जो डिस्टेंस है, तो बल इंटू लंबवत दूरी।
तो ऊपर की तरफ लगने वाला भार या प्रतिक्रिया इज इक्वल टू नीचे की तरफ लगे भार या प्रतिक्रिया, तभी बीम साम्यावस्था में होगी। तो ऊपर जो हमारा ऊपर वाला जो रिएक्शन फोर्स है इज इक्वल टू नीचे वाला जो फोर्स है, तभी हम भार और प्रतिक्रिया दोनों बराबर होनी चाहिए। फिर एक समान वितरित भार या यूडीएल में भार जितनी दूर पर लग रहा है उससे गुणा करेंगे तथा दूरी उस भार के मध्यम मध्य बिंदु से लेंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। फिर आता है हमारा बल समांतर चतुर्भुज का नियम। तो law of parallelogram of forces क्या है? यदि किसी कण या द्रव्याणु पर क्रियारत दो बल परिमाण तथा दिशा दोनों में किसी समांतर चतुर्भुज के आसन्न भुजाओं पर निरूपित किए जाते हैं तो उसका परिणामी या परिमाण व दिशा दोनों में ही समांतर चतुर्भुज के उस विकर्ण द्वारा निरूपित होगा जो उन भुजाओं के प्रतिच्छेद बिंदु से गुजरता है, जिसे हम कहेंगे are is equal to जो रिजल्टेंट फोर्स है वो P प्लस क्यू के बराबर होगा। ठीक है। और ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्सेस क्या कहता है हमारा? यदि दो संगम संगामी बल परस्पर एक पिंड पर कार्य करते हैं और परिमाण तथा दिशा में किसी त्रिभुज की, की परस्पर दो भुजाओं को, को प्रदर्शित करते हैं तो उसकी तीसरी भुजा जो है परिमाण तथा विपरीत दिशा में परिमाणी परिणामी बल को प्रदर्शित करती है। ये ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। ये हमारे लॉ ऑफ पॉलीगन फोर्सेस, ये भी हम ऑलरेडी देख चुके हैं।